सो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की तैयारी बेहतर चल रही होगी। तो आज के इस वीडियो में जो आपका राजस्थान पीटीईटी का एग्ज़ाम होने वाला है 21 मई को, तो इस वाले वीडियो में पीटीईटी 2023 की परीक्षा के लिए टीचिंग एप्टीट्यूड के टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। खुद से प्रयास कीजिएगा इन सभी क्वेश्चन के आंसर देने का। दो से तीन सेकंड के बाद मैं आंसर क्लियर कर दूंगा। आज के सेशन में पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्नों में से कौन सा प्रश्न समस्या प्रधान है? यदि पृथ्वी पर सारी वनस्पति नष्ट हो जाए तो क्या होगा? बिल्कुल सही हो जाएगा। और भी ऑप्शन है, देख लेते हैं। औरंगजेब की मराठा नीति के क्या परिणाम निकले? गलत हो जाएगा। सूती कपड़े किस वस्तु से बनते हैं? ये भी गलत हो जाएगा। गुजरात में खाद्यान्नों की मुख्य फसल कौन सी है? ये भी गलत हो जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन देखेगा, छात्रों को पहले कोई सामान्य नियम बताकर उसके बाद उस नियम के उदाहरण देकर नियम की पुष्टि करने की विधि को क्या कहते हैं? निगमन विधि कहते हैं, बिल्कुल सही हो जाएगा। और भी ऑप्शन है, देख लेते हैं। संश्लेषण से विश्लेषण की विधि कहते हैं, गलत हो जाएगा। अनुभव से तर्क की विधि कहते हैं, यह भी गलत हो जाएगा। आगमन विधि कहते हैं, यह भी गलत हो जाएगा। तो जो भी बच्चे ए वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। तीसरा क्वेश्चन देखेगा। तीसरा क्वेश्चन है गाइस कि किसी पाठ को पढ़ाने में शिक्षक की सबसे अधिक प्रश्न किस चरण में पूछना चाहिए? प्रस्तावना चरण में बिल्कुल गलत हो जाएगा। पुनरावृत्ति चरण में यह भी गलत हो जाएगा। विकास चरण में बिल्कुल सही हो जाएगा। इनमें से कोई नहीं, यह भी गलत हो जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, विकास चरण में। चौथा क्वेश्चन देखेगा। चौथा क्वेश्चन है, छात्रों को निर्णय लेने की स्वतंत्रता कहां तक होनी चाहिए? जहां तक उसका निर्णय स्कूल के नियमों एवं सिद्धांतों से ना टकराए, बिल्कुल सही हो जाएगा। पिकनिक आदि का निर्णय लेने तक गलत हो जाएगा। कक्षा के सामान्य झगड़ों को निपट निपटाने में यह भी गलत हो जाएगा और यह भी गलत हो जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। पांचवा क्वेश्चन देखेगा। पांचवा क्वेश्चन है गाइस कि छात्रों को तत्कालिक प्रेरणाएं प्राप्त हो सकती हैं।
छात्रों को डांटने फटकारने से गलत हो जाएगा। छात्रों को महापुरुषों के जीवन से उदाहरण देने से ये भी गलत हो जाएगा। छात्रों को पुरस्कृत करने से बिल्कुल सही हो जाएगा। छात्रों को व्याख्यान देने से ये भी गलत हो जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छठा क्वेश्चन है गाइस कि हकलाने वाला छात्र के प्रति आपका रवैया क्या होगा? उसे उचित शिक्षण सामग्री की सहायता से पढ़ाया जाएगा, गलत हो जाएगा। उसके साथ सहानुभूतिपूर्ण रवैया रखना बिल्कुल सही हो जाएगा। यह समझना कि ऐसा लोगों को पढ़ना बेकार है, ये भी गलत हो जाएगा और ये भी गलत हो जाएगा। तो जो भी बच्चे बी ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, आपके अनुसार, आपके अनुसार कक्षा में वातावरण कैसा होना चाहिए? छात्र एवं अध्यापक दोनों का बराबर योगदान हो, गलत हो जाएगा। सख्त होना चाहिए ताकि पढ़ाई अच्छी हो सके, बिल्कुल सही हो जाएगा। अंतर्मुखी व संयमित, गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। बी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, सख्त। आठवां क्वेश्चन देखेगा, निदर्शनों का प्रयोग इसलिए किया जाता है ताकि छात्र अमूर्त विचार को भलीभांति समझ लें, बिल्कुल सही हो जाएगा। छात्रों का ध्यान अन्यंत्र ना जाए, ये भी सही हो जाएगा। पाठ्य विषय में छात्रों की रुचि बनी रहे, ये भी सही हो जाएगा। डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे ये सभी। नवा क्वेश्चन देखेगा गाइस क्या है। नवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, पूर्व बाल्यावस्था या फिर बाल्यावस्था। ए ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। किशोरावस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं। दसवां क्वेश्चन है गाइस कि किशोर का अनुभव कर सकते हैं, किशोर खालिस्तान का अनुभव कर सकते हैं। बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर के भाव, बी है आत्मसिद्धि के भाव, सी है जीवन के बारे में परितृप्ति और डी है दुश्चिंता और स्वयं में सरोकार। किशोर दुश्चिंता और स्वयं में सरोकार अनुभव कर सकते हैं। तो डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन देखेगा, वीडियो को लाइक कर दीजिए सभी बच्चे और शेयर भी कर दीजिए आप लोग। छात्रों में मौखिक अभिव्यक्ति को विकसित करने का तरीका है।
परिचर्चाओं का आयोजन, बी है भाषण प्रतियोगिता का आयोजन, सी है अंताक्षरी का आयोजन, डी है ये सभी। तो छात्रों में मौखिक अभिव्यक्ति को विकसित करने के लिए ये सभी जो है आपका ये सही हो जाएगा। तो डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। सो गाइस बारहवां क्वेश्चन देखेगा, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में निम्नलिखित में से किसका मूल्यांकन नहीं किया जाना चाहिए? ऑप्शन है आपके छात्रों के विभिन्न विषयों के कौशल, बी है छात्रों के विभिन्न विषय क्षेत्रों में सफलता का स्तर, सी है छात्रों की सामाजिक आर्थिक स्थिति और डी है छात्रों की व्यक्तिगत कौशल, रुचि एवं अभिवृत्ति। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, छात्रों की सामाजिक आर्थिक स्थिति। तेरहवां क्वेश्चन देखेगा, तेरहवां क्वेश्चन है गाइस कि परिचर्चा विधि कक्षा शिक्षण में बहुत कारगर हो सकती है यदि। ऑप्शन है आपके ए प्रकरण को श्याम पट पर लिख दिया जाए, बी है चर्चा का विषय चर्चा से तुरंत पहले बताया जाए, सी है चर्चा का विषय विद्यार्थियों को पहले बता दिया जाए, डी है इनमें से कोई नहीं। सी ऑप्शन जो भी बच्चे बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, चर्चा का विषय विद्यार्थियों को पहले से बता दिया जाए। चौदहवां क्वेश्चन देखेगा, कक्षा के प्रति कमजोर छात्रों के लिए अध्यापकों को क्या करना चाहिए? खाली समय में उनकी मदद करनी चाहिए, बी है उन्हें ट्यूशन पढ़ाने की सलाह देनी चाहिए, सी है परीक्षा में फेल होने के डर से उन्हें कक्षा से निकाल देना चाहिए, डी है ये सभी। तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, खाली समय में उनकी मदद करनी चाहिए। पंद्रहवां क्वेश्चन, शैशव काल की अवधि है। ऑप्शन है आपके जन्म से दो वर्ष, बी है जन्म से तीन वर्ष, सी है दो से तीन वर्ष और डी है जन्म से एक वर्ष तक। तो देखिए शैशव काल की जो अवधि होती है जन्म से दो वर्ष तक, तो ए ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखेगा, पत्र पत्रिकाएं पढ़ने से। ऑप्शन है आपके समसामयिक विषयों एवं घटनाओं की जानकारी प्राप्त होती है, बी है अध्ययन की आदत का विकास होता है, सी है उपरोक्त दोनों, डी है इनमें से कोई नहीं। तो अब जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, उपरोक्त दोनों। पहला क्या है, समसामयिक विषयों एवं घटनाओं की जानकारी प्राप्त होती है और बी है अध्ययन की आदत का विकास होता है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन देखेगा, सत्रहवां क्वेश्चन है गाइस कि क्या आपके विचार से वार्षिक परीक्षा में सभी छात्रों को पास कर दिया जाना चाहिए? ऑप्शन है आपके जो नहीं, ऐसा करने से बच्चे पढ़ना तथा ज्ञान को याद रखना छोड़ देंगे। बी है जी हाँ, इससे बच्चों का मनोबल नहीं गिरेगा। सी है जी नहीं, इससे पूरी शिक्षा व्यवस्था आगे चलकर ध्वस्त हो जाएगी। डी है इनमें से कोई नहीं। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। जी नहीं, इससे पूरी शिक्षा व्यवस्था आगे चलकर ध्वस्त हो जाएगी। सो गाइस अठारहवां क्वेश्चन देखेगा, आप किस छात्र को श्रेष्ठ मानते हैं? जो नियमित पाठशाला आता हो और कक्षा का मॉनिटर हो। बी है जो सुशील और शर्मिला और अनुशासन में रहे। सी है जो शिक्षा ग्रहण करने में और अध्ययन में रुचि रखता हो। और डी है जो शिक्षकों को सम्मान दे और उनकी आज्ञा माने। सी ऑप्शन जो बच्चे बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, जो शिक्षा ग्रहण करने में और अध्ययन में रुचि रखता हो। उन्नीसवां क्वेश्चन देखेगा, कहा जाता है कि शिशु एक कोरी स्लेट होता है, इसका क्या अर्थ है? ए है शिशु अबोध होता है, बी है उसका दिमाग बिल्कुल खाली होता है, सी है उसे इच्छा अनुसार गढ़ा जा सकता है और डी है शिशु में द्वेष भाव नहीं होता। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, उसे इच्छा अनुसार गढ़ा जा सकता है। सो गाइस बीसवां क्वेश्चन, प्रत्येक शिक्षक का कम से कम दो कालांश रोजाना खाली होना चाहिए आराम करने के लिए। बी है छात्रों के होमवर्क को चेक करने के लिए। सी है अगले पीरियड के शिक्षण की योजना लेसन प्लान बनाने के लिए। डी है इनमें से कोई नहीं। वी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, छात्रों के होमवर्क को चेक करने के लिए। सो गाइस इक्कीसवां क्वेश्चन देखेगा, आप परीक्षा के दौरान कक्ष निरीक्षक का कार्य कर रहे हैं, उससे विद्यालय के प्रधानाचार्य का पुत्र परीक्षा दे रहा है, यदि वह अनुचित कार्य करता है तो ऑप्शन है आपके उसकी अनदेखी करेंगे, बी है परिणाम की परवाह परिणाम की परवाह किए बिना उसे अनुचित साधन प्रयोग नहीं करने देंगे, सी है प्रधानाचार्य प्रधानाचार्य से परीक्षा के बाद शिकायत करेंगे, उसे रोकने का साहस करेंगे। वी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, परिणाम की परवाह किए बिना उसे अनुचित साधन प्रयोग नहीं करने देंगे। समाजीकरण का अर्थ क्या है? ऑप्शन है आपके सामाजिक मानदंडों का कठोर रूप से पालन करना, बी है समाज में समायोजित होना, सी है सामाजिक मानदंडों के विरुद्ध विद्रोह करना और डी है सामाजिक विविधता को समझना।
जो भी अभ्यर्थी बी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, समाज में समायोजित होना। तेईसवां क्वेश्चन देखिएगा, प्रतियोगिता से एक उत्तम गुणों का विकास होता है। लक्ष्य ऊंचा रखना, बी है पराजय को भी खुशी खुशी स्वीकार करना, सी है काम पूरा करके ही दम लेना, डी है ये सभी। डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ये सभी। चौबीसवां क्वेश्चन देखेगा, सो गाइस चौबीसवां क्वेश्चन है, विद्यालय में कार्य अनुभव के अंतर्गत नर्सरी तैयार करानी है किंतु छात्र काम करने में कतरा रहे हैं तो आप उन्हें अपने कठोर अनुशासन के बल पर काम करने को विवश करेंगे, बी है स्वतंत्र छोड़ देंगे, सी है स्वयं कार्य में भाग लेकर प्रेरित करेंगे, डी है सामाजिक कार्य पर प्रभावात्मक भाषण देंगे, देखेंगे। सी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, स्वयं कार्य में भाग लेकर प्रेरित करेंगे। पच्चीसवां क्वेश्चन देखेगा, सेशन को शेयर कर दीजिए सभी बच्चे जल्दी से जल्दी। कौन सा पाठ आसानी से पढ़ा और याद कर लिया जाता है? जो अत्यंत सरल हो, बी है जो विद्यार्थी के रुचि के अनुकूल हो, सी है जो मूर्त रूप से प्रस्तुत किया गया हो, डी है इनमें से कोई नहीं। जो भी बच्चे बी वाला ऑप्शन बता रहे हैं वो बच्चे बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, जो विद्यार्थी के रुचि के अनुकूल हो। अगला क्वेश्चन देखिएगा, बच्चों में अच्छा संस्कार डालने के लिए उन्हें ऑप्शन है आपके कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ाना चाहिए, बी है अच्छा वातावरण प्रदान करना चाहिए, सी है स्नेहमय व्यवहार देना चाहिए, डी है यदा कदा दंड भी देना चाहिए। जो भी अभ्यर्थी बी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, अच्छा वातावरण प्रदान करना चाहिए। सत्ताईसवां क्वेश्चन देखेगा, नारी स्वतंत्रता का अर्थ है। ऑप्शन है आपके ए नारी संगठनों को महत्व देना, बी है स्त्रियों को अधिक सरकारी नौकरियों में स्थान देना, सी है स्त्रियों को अपनी योग्यता और रुचि के अनुसार कार्य करने की आज़ादी देना, डी है स्त्रियों को घर के दायित्व से मुक्त करना। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, स्त्रियों को अपनी योग्यता और रुचि के अनुसार कार्य करने की आज़ादी देना। सो गाइस अट्ठाईसवां क्वेश्चन देखेगा, विकलांगों की शिक्षा भी सामान्य बच्चों के साथ होनी चाहिए क्योंकि वे सहानुभूति के पात्र हैं, बी है वे किस्मत के मारे हैं, सी है उनके लिए अलग से व्यवस्था नहीं हो सकती, डी है उनमें सामान्य जीवन जीने का साहस आता है। जो भी अभ्यर्थी डी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, उनमें सामान्य जीवन जीने का साहस आता है। उनतीसवां क्वेश्चन देखेगा, अध्यापक की जीवन शैली किस आदर्श के अनुरूप होनी चाहिए? सादा जीवन उच्च विचार, बी है एकांत प्रिय जीवन, सी है खाओ पियो मौज उड़ाओ, डी है इनमें से कोई नहीं।
देखिए, अध्यापक की जो जीवन शैली है ये सादा जीवन उच्च विचार आदर्श के अनुरूप होनी चाहिए। तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आलोच आलोचनात्मक चिंतन का अर्थ है सकारात्मक चिंतन, बी है नकारात्मक चिंतन, सी है दोनों, डी है कोई नहीं। तो देखिए, आलोचनात्मक चिंतन का अर्थ होता है दोनों। सी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, सकारात्मक चिंतन और नकारात्मक चिंतन। इकतीसवां क्वेश्चन देखिएगा गाइस, संपूर्ण शिक्षण व्यवस्था में सुधार लाने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक है? ए है अध्यापक की अभिरुचि में परिवर्तन, बी है सरकार की सोच में परिवर्तन, सी है प्रधानाचार्य की अभिरुचि में परिवर्तन, डी है पाठ्यक्रम में परिवर्तन। जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, अध्यापक की अभिरुचि में परिवर्तन। बत्तीसवां क्वेश्चन है गाइस कि प्रतिभा संपन्न छात्र का स्वप्न सदैव एक शिक्षक बनने का होता है, इसके बारे में आपका क्या मत है? ए पूर्णता सही, बी अनिश्चित, सी अशंत सही, डी गलत। जो भी अभ्यर्थी सी ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे, आशंत सही। अगला क्वेश्चन की देखिएगा, अगला क्वेश्चन क्या है? जब आप कार्य आरंभ करते हैं तो किस विषय पर अधिक सोचते हैं? ऑप्शन है आपके कार्य की प्रकृति एवं योजना पर, बी है कार्य में लगन वाले टाइम एंड प्लानिंग पर, सी है कार्य की सरलता एवं असफलता पर, डी है ये सभी। जब आप कार्य आरंभ करते हैं तो देखिए कार्य की प्रकृति एवं योजना पर, तो जो भी अभ्यर्थी ए ऑप्शन बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। चौंतीसवां क्वेश्चन देखिएगा क्या है, पाठचर्या का उद्देश्य होना चाहिए। ऑप्शन है आपके ये भारतीय समाज की विशेषता पर आधारित हो, बी है ये भारतीय संस्कृति पर आधारित हो, सी है ये भारतीय समाज और संस्कृति पर आधारित हो, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। सी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल करेक्ट हो जाएंगे, ये भारतीय समाज और संस्कृति पर आधारित हो। आज का हमारा सबसे लास्ट क्वेश्चन रहेगा, बच्चों में मौलिक चिंतन की शक्ति विकसित की जा सकती है, बी है जन्मजात होती है, सी है स्व अध्ययन से बढ़ती है, डी है ए और सी दोनों। विकसित की जा सकती है, स्व अध्ययन से बढ़ती है। तो डी ऑप्शन जो लोग बता रहे हैं वो सभी लोग बिल्कुल सही हो जाएंगे। तो इस वाले वीडियो में हम लोगों ने PTET 2023 की परीक्षा के लिए टीचिंग एप्टीट्यूड के कुल 35 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। जो भी हमारे नए बच्चे हैं, जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।